MP में मंत्रियों के विभागों का हुआ बंटवारा, जाने किस मंत्री को मिला कौन सा विभाग,देखें असली लिस्ट। सीएम ने गृह अपने पास रखा,विजयवर्गीय को नगरीय प्रशासन, प्रहलाद को पंचायत एवं ग्रामीण विकास। आप देख रहे हैं Kesari News। मध्य प्रदेश में मोहन यादव सरकार में कई दिनों के इंतजार के बाद मंत्रियों के विभागों का बंटवारा हो गया है। सीएम मोहन यादव ने सामान्य प्रशासन, गृह, जेल, उद्योग नीति एवं निवेश, जनसंपर्क, खनिज और लोक प्रबंधन विभाग अपने पास रखा है। डिप्टी सीएम जगदीश देवड़ा को वित्त और डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ला को लोक स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा विभाग दिया गया है। प्रहलाद पटेल को पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग दिया गया है। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और इंदौर वन सीट से विधायक कैलाश Vijayvargiya को नगरीय प्रशासन, संसदीय कार्य मंत्री की जिम्मेदारी सौंपी गई है। इससे पहले भी कैलाश Vijayvargiya नगरीय प्रशासन की जिम्मेदारी संभाल चुके हैं। मध्य प्रदेश सरकार में सिंधिया के करीबी तुलसीराम सिलावट को जल संसाधन मंत्रालय की जिम्मेदारी दी गई है। गोविंद राजपूत को खाद्य नागरिक आपूर्ति, प्रद्युम्न सिंह तोमर को ऊर्जा मंत्रालय, निर्मला भूरिया को महिला एवं बाल विकास मंत्रालय दिया गया है। इनके साथ ही विश्वास सारंग को खेल एवं युवा कल्याण विभाग, उदय प्रताप सिंह को परिवहन विभाग और नागर सिंह को वन, पर्यावरण एवं अनुसूचित कल्याण विभाग की जिम्मेदारी दी गई है। चैतन्य कश्यप को सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्रालय की जिम्मेदारी सौंपी गई है। विधायक राकेश सिंह को लोक निर्माण विभाग, करण सिंह वर्मा को राजस्व विभाग, संपतिया उइके को लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग, एदल सिंह कंषाना को किसान कल्याण एवं कृषि विकास विभाग, विजय शाह को जनजातीय कार्य, लोक परिसंपत्ति प्रबंधन, नारायण सिंह कुशवाहा को सामाजिक न्याय एवं दिव्यांगजन कल्याण विभाग और इंद्र सिंह परमार को उच्च शिक्षा, आयुष, तकनीकी शिक्षा एवं कौशल विकास विभाग की जिम्मेदारी दी गई है। राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार में कृष्णा गौर को पिछड़ा वर्ग एवं अल्पसंख्यक कल्याण, धर्मेंद्र भाव सिंह लोधी को संस्कृति, पर्यटन, धार्मिक न्यास और धर्मस्व, दिलीप जायसवाल को कुटीर एवं ग्रामोद्योग, गौतम टेटवाल को तकनीकी शिक्षा, कौशल विकास एवं रोजगार, लखन पटेल को पशुपालन एवं डेयरी और नारायण सिंह पंवार को मछुआ कल्याण एवं मत्स्य विकास विभाग। साथ ही राज्य मंत्री नरेंद्र शिवाजी पटेल को लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण, प्रतिमा बागरी को नगरीय विकास एवं आवास, दिलीप अहिरवार को वन, पर्यावरण, राधा सिंह को पंचायत एवं ग्रामीण विकास की जिम्मेवारी सौंपी गई है।